मॉक टेस्ट सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा बाय KAUTILYA ACADEMY इंदौर। प्रश्न पत्र एक, सामान्य अध्ययन जनरल स्टडीज जीएस। प्रश्न संख्या एक, दक्षिण उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया में अंतरक्षेत्रीय व्यापार को बढ़ावा देने वाले multi modal cross border transport networks को सुदृढ़ करने का प्रयास करता है। नंबर दो, ये दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ के तत्वाधान में कार्य करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए, केवल पहला। प्रश्न संख्या दो, बैंकिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प हेयर कट शब्द का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? ऑप्शन ए, ये ऋण की राशि एवं संपार्श्विक के रूप में उपयोग की जाने वाली परिसंपत्ति के वास्तविक मूल्य के बीच अंतर है। ऑप्शन बी, यह आवश्यक रिजर्व है जिसे वाणिज्यिक बैंकों को स्वर्ण एवं सरकार द्वारा अनुमोदित प्रतिभूतियों के रूप में बनाए रखने की आवश्यकता होती है। सी, यह ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा नए सिरे से पुनर्गठित सभी ऋणों को अशोध्य ऋणों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। डी, ये प्रक्रियाओं का पुनर्गठन कर एवं कर्मचारियों की संख्या में कमी करके बैंकिंग कर्मचारी वर्ग के स्टाफ में छंटनी करने की प्रक्रिया है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये ऋण की राशि एवं संपार्श्विक के रूप में उपयोग की जाने वाली परिसंपत्ति के वास्तविक मूल्य के बीच अंतर है। प्रश्न संख्या तीन, मिर्च की खेती के लिए निम्नलिखित परिस्थितियों में से कौन सी उपयुक्त है? नंबर एक, सामान्य तापमान के साथ गर्म और आर्द्र जलवायु। नंबर दो, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा। नंबर तीन, अम्लीय मृदा प्रकार। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या चार, नदियों के रेत खनन का या के निम्नलिखित में से कौन सा या से परिणाम सही है? नंबर एक, भूजल में कमी। नंबर दो, नद तटीय वनस्पतियों और जीवों का नष्ट होना। नंबर तीन, जल की गुणवत्ता में गिरावट। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल दूसरा, ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन डी दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या पाँच, भारतीय प्रेस और साहित्य ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। निम्नलिखित में से कौन सी भूमिका या भूमिकाओं को इसके लिए उत्तरदायी ठहराया जा सकता है? नंबर एक, राजनीतिक विचारों के आदान प्रदान के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान करना। नंबर दो, न केवल स्वशासन के आधुनिक विचारों अपितु क्रांतिकारी विचारों का भी प्रसार। नंबर तीन, जनता के बीच राष्ट्रीय चेतना का निर्माण करने में सहायता की। दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या छह, संयुक्त राज्य अमेरिका में फेडरल इंटरेस्ट रेट में वृद्धि का या के भारत में निम्न में से कौन सा या से प्रभाव हो सकता है? नंबर एक, भारतीय रुपए की तुलना में अमेरिकी डॉलर का मजबूत होना। नंबर दो, भारत में विदेशी पोर्टफोलियो निवेश में कमी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों। प्रश्न संख्या सात, खाद्य और पोषण सुरक्षा सूचना प्रणालियों को मजबूत करने के लिए वैश्विक पहल फूड सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन नेटवर्क निम्नलिखित में से किनकी संयुक्त पहल है? नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष। नंबर दो, विश्व खाद्य कार्यक्रम। नंबर तीन, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान। नंबर चार, खाद्य और कृषि संगठन। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी केवल तीसरा और चौथा। ऑप्शन डी केवल पहला और चौथा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। प्रश्न संख्या आठ, भुगतान संतुलन में अदृश्य भुगतान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका या किनका विवरण दिया जाता है? नंबर एक, विदेशी प्रवासियों से प्रेषित धन। नंबर दो, सॉफ्टवेयर सेवाओं का निर्यात। नंबर तीन, भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। पृष्ठ संख्या सत्तर, प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से भारत में लवण जल झीलें कौन सी हैं? नंबर एक लोनार झील, नंबर दो सांभर झील, नंबर तीन सोमोरिरी झील, नंबर चार वूलर झील। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा व तीसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा व तीसरा। प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित संसदीय समितियों में से कौन सी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त समिति या समितियां हैं? नंबर एक प्राक समिति, नंबर दो अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण समिति, नंबर तीन महिला सशक्तिकरण संबंधी समिति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या ग्यारह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक सत्र नागपुर, युग्म है निर्णय, रियासतों में लोग भारतीय राष्ट्रीय 1920 कांग्रेस हेतु नामांकन करवा सकते हैं। नंबर दो, सत्र हरिपुरा। युग्म है निर्णय, रियासतों के लिए पूर्व स्वराज की 1938 मांग को सम्मिलित किया गया। नंबर तीन, सत्र त्रिपुरी। युग्म है निर्णय, रियासतों में आंदोलन का नेतृत्व उन्नीस सौ उनचालीस करने के लिए कांग्रेस पर कोई रोक नहीं। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल तीसरा, ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी केवल पहला और दूसरा। उत्तर है ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या बारह, सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये फंड जारी करने के संबंध में निगरानी रखने एवं उनके उपयोग का निरीक्षण करने हेतु एक एकीकृत प्लेटफॉर्म है। नंबर दो, केंद्र सरकार की सभी सार्वजनिक उधारी इसके माध्यम से निष्पादित की जाती है। नंबर तीन, इसका प्रशासन व्यय विभाग द्वारा किया जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या तेरह, हाल ही में समाचार में देखा गया सूर्य किरण ग्यारह क्या है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय स्तरीय संयुक्त आपदा प्रबंधन अभ्यास, ऑप्शन बी भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और भारत को सम्मिलित करने वाला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास, ऑप्शन डी लगभग तीन सौ अट्ठावन देशों के बीच एक बहुपक्षीय जलस्थली अभ्यास। उत्तर है ऑप्शन बी भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास। प्रश्न संख्या चौदह, प्रश्नकाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, अतारांकित प्रश्न के लिए मौखिक उत्तर की आवश्यकता होती है। नंबर दो, तारांकित प्रश्न के बाद पूरक प्रश्नों को नहीं पूछा जा सकता। नंबर तीन, अल्प सूचना वाले प्रश्न ऐसे प्रश्न होते हैं जिन्हें न्यूनतम एक महीने का नोटिस देने के बाद पूछा जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी उक्त कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन डी उक्त कोई नहीं। प्रश्न संख्या पंद्रह, देश में निवेश एवं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हेतु हाल ही में सरकार द्वारा की गई पहल या पहलें निम्नलिखित में से कौन सी है? नंबर एक स्टार्टअप इंडिया, नंबर दो e biz mission mode project, number तीन मेक इन इंडिया। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल तीसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा।
सोलहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से बेसिन या क्षेत्र भारत में कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के स्थापित वाणिज्यिक उत्पादन से संबंध है? नंबर एक, कच्छ। नंबर दो, खंभात। नंबर तीन, कृष्णा गोदावरी। दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। सत्रहवां प्रश्न, स्थानीय शहरी शासन के संदर्भ में स्पेशल पर्पज एजेंसी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये कार्य आधारित निकाय हैं जिनकी स्थापना केवल निर्दिष्ट गतिविधियों को आरंभ करने के लिए की जाती है। नंबर दो, वे स्थानीय नगर निकायों की अधीनस्थ एजेंसियाँ हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या अठारह, संविधान के अनुच्छेद 22 के संदर्भ में साधारण कानून के तहत गिरफ्तार किए गए या हिरासत में लिए गए व्यक्ति के लिए निम्नलिखित सुरक्षा उपायों में से कौन सा या कौन से उपलब्ध है? नंबर एक, उसे अपनी गिरफ्तारी के आधारों की सूचना दिए जाने का अधिकार है। नंबर दो, यदि दंडाधिकारी द्वारा हिरासत की अवधि में वृद्धि नहीं की जाती है तो उसे 24 घंटे के बाद रिहा किए जाने का अधिकार है। नंबर तीन, उसे कानूनी पेशेवर द्वारा अपना बचाव करने का अधिकार है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उन्नीसवां प्रश्न, आर्कटिक परिषद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये अंतर सरकारी फोरम है जिसका उद्देश्य आर्कटिक क्षेत्र के पर्यावरणीय मुद्दों के समाधान पर ध्यान केंद्रित करना है। नंबर दो, इसके सदस्यों में केवल वे देश सम्मिलित हैं जिनका राज्य क्षेत्र आर्कटिक महासागर में अवस्थित है। नंबर तीन, भारत इस परिषद के प्रेक्षक राज्यों में से एक है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला, दूसरा और तीसरा। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। रंग की मोटी निचली और सुसंगत परत वाले मेघ होते हैं। वे धरातल के अत्यधिक निकट पाए जाते हैं। वे वर्षा, हिमपात और ओला युक्त वर्षा से संबंध होते हैं, लेकिन उनके साथ तड़ित मेघ गर्जन या ओला वर्षण नहीं होता है। उपर्युक्त परिच्छेद द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार के मेघ की व्याख्या की गई है? ए, पक्षाभस्तरी मेघ, बी कपासी वर्षी मेघ, सी वर्षा स्तरीय मेघ, डी उच्च स्तरीय मेघ। उत्तर है सी वर्षा स्तरीय मेघ। इक्कीसवां प्रश्न, संविधान द्वारा संसद सदस्य की निर्योग्यता हेतु निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से आधार प्रदान किया या किए गए हैं? नंबर एक, विकृत चित्त। नंबर दो दो या उससे अधिक वर्ष के कारावास की सजा। नंबर तीन, अस्पृश्यता का उपदेश देने या व्यवहार के लिए सजा प्राप्त। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला। प्रश्न संख्या 22 हाल ही में गंगा और यमुना को जीवित व्यक्ति के रूप में घोषित किया गया। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, गंगा नदी उत्तराखंड में अलकनंदा और भगीरथी के संगम से बनती है। नंबर दो, यमुना का उद्गम हिमाचल प्रदेश में यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है। नंबर तीन, यमुना गंगा के दाएँ तट की सहायक नदी है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या तेईस, भारत में वन वर्गीकरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वन क्षेत्र का संदर्भ सरकारी रिकॉर्ड के वन के रूप में दर्ज किए गए किसी भी भौगोलिक क्षेत्र से होता है। नंबर दो, वन आवरण में सौ प्रतिशत वृक्ष वितान घनत्व वाली भूमि सम्मिलित होती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या चौबीस, शिमला शिष्टमंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? नंबर एक, इसका नेतृत्व सैयद अहमद खान द्वारा किया गया था। नंबर दो, इसने मुसलमानों के लिए संयुक्त निर्वाचक मंडल की मांग की। नंबर तीन, मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग का प्रस्ताव सर्वप्रथम इस शिष्टमंडल द्वारा प्रस्तावित किया गया था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी उक्त कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन डी उक्त कोई नहीं। प्रश्न संख्या 25, अंतर्राष्ट्रीय निवेश विवाद निपटान केंद्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये सरकारों और अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों के बीच विधिक विवादों के समाधान के लिए एक आर्बिट्रेशन संस्था है। नंबर दो, ये विश्व बैंक समूह के अंतर्गत एक संगठन है। नंबर तीन, भारत इस संगठन का सदस्य है।
दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा। प्रश्न संख्या 26 हाल के दिनों में भारत में वनों में आग लगने की घटनाएँ बढ़ गई हैं। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वनों में आग लगने की घटनाओं को वृक्ष तने के वार्षिक चक्र में रिकॉर्ड किया जा सकता है। नंबर दो, पूर्वी हिमालय के वन पश्चिमी घाट के वनों की तुलना में आग लगने की घटनाओं के प्रति प्राकृतिक रूप से अधिक संवेदनशील है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या 27 संसद में संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, सभी संघ राज्य क्षेत्रों को लोकसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त है। नंबर दो, केवल दो संघ राज्य क्षेत्रों दिल्ली और पुदुचेरी को राज्यसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त है। नंबर तीन, संविधान में संघ राज्य क्षेत्रों से लोकसभा के लिए सदस्यों के प्रत्यक्ष चुनाव हेतु प्रक्रिया निर्धारित है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। प्रश्न संख्या 28 निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए इसका संदर्भ देश के केंद्रीय बैंक द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद से होता है। ऑप्शन बी ये सार्वजनिक प्रस्ताव का प्रकार है जिसमें किसी कंपनी के शेयर संस्थागत निवेशकों को विक्रय किए जाते हैं। ऑप्शन सी ये किसानों से प्रशासित दरों पर खाद्यान्नों की खरीद कर खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का माध्यम है। ऑप्शन डी ये संयुक्त स्टॉक कंपनी में स्टॉक के एक या अधिक शेयरों का स्वामित्व धारण करना है। उत्तर है ऑप्शन सी ये किसानों से प्रशासित दरों पर खाद्यान्नों की खरीद कर खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का माध्यम है। उनतीसवां प्रश्न, निर्यात उत्कृष्टता के शहर निर्धारित क्षेत्रकों में न्यूनतम मान से अधिक मूल्य की वस्तुओं का उत्पादन एवं निर्यात करते हैं और इनमें निर्यात के क्षेत्र में और अधिक वृद्धि की क्षमता होती है। निम्नलिखित शहरों में से कौन सा या कौन से इस श्रेणी में चिन्हित किया या किए गए हैं? नंबर एक कानपुर, नंबर दो श्रीनगर, नंबर तीन सूरत। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा।
प्रश्न संख्या तीस। एग्रो टेररिज्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए, इसका तात्पर्य कृषि क्षेत्र में रोग या कीट का जानबूझकर प्रवेश कराना है। ऑप्शन बी, ये कार्य सामाजिक आर्थिक अस्थिरता उत्पन्न करने की दुर्भावनाओं के तहत किया जाता है। ऑप्शन सी, विभिन्न जीवाणु जनित और कवकीय रोग जनकों का कृषि आतंकवाद के एजेंट के रूप में उपयोग किया जा सकता है। ऑप्शन डी, सभी तीनों कथन सही हैं। उत्तर है ऑप्शन डी, सभी तीनों कथन सही हैं। पृष्ठ संख्या बहत्तर। इकतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित समितियों में से किसने हाल ही में केंद्र सरकार के समक्ष सरस्वती नदी के प्रवाह मार्ग का प्रमाण प्रदान करने वाली रिपोर्ट प्रस्तुत की? ऑप्शन ए, के एस वल्दिया समिति। ऑप्शन बी, वोहरा समिति। ऑप्शन सी, मधुकर गुप्ता समिति। ऑप्शन डी, पार्थ मुखोपाध्याय समिति। उत्तर है ऑप्शन ए, के एस वल्दिया समिति। बत्तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित कर सकते हैं? नंबर एक, तटरेखाओं का आकार। नंबर दो, महासागरीय बेसिन की उच्चावचन संरचनाएँ। नंबर तीन, पृथ्वी का घूर्णन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। तैतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के शेयरधारक हो सकते हैं? नंबर एक, केंद्र सरकार। नंबर दो, राज्य सरकार। नंबर तीन, प्रयोजक बैंक। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। चौंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किन प्रजातियों के बीच की पारस्परिक क्रियाएँ सहभोजिता प्रकार की पारस्परिक क्रिया को प्रदर्शित करती है? नंबर एक, चूषक मत्स्य एवं शार्क। नंबर दो, केकड़ा और समुद्री एनीमोन। नंबर तीन, अधिपात एवं वृक्ष। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या पैंतीस, ये विश्व में किसी भी प्राणी की तुलना में सर्वाधिक लंबी दूरी का प्रवासन करती है, जिसमें प्रतिवर्ष इसके उत्तरी अटलांटिक एवं आर्कटिक प्रजनन स्थानों से अंटार्कटिका यात्रा करने वाली समाहित होती है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति उपर्युक्त परिच्छेद में वर्णित व्यवहार को प्रदर्शित करती है? Option A, humpback whale. Option B, leatherback turtle. Option C, dragonfly. Option D, Arctic tern. Uttar option D, Arctic tern.
छत्तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ले फ़ार्मिंग की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए, ये रेशम का उत्पादन करने के लिए रेशम कीट की खेती है। ऑप्शन बी, ये खाद्यान्न के साथ चक्रीय रूप से घास या फलियों को उगाने की पद्धति है। ऑप्शन सी, ये एक ही भूमि पर विभिन्न फ़सलों को साथ साथ उगाने की पद्धति है। ऑप्शन डी, ये पशुधन उत्पादन करने हेतु लक्षित कृषि का प्रकार है। उत्तर है ऑप्शन बी, ये खाद्यान्न के साथ चक्रीय रूप से घास या फलियों को उगाने की पद्धति है। सैंतीसवां प्रश्न, देश में निम्नलिखित में किन राज्यों ने 100 प्रतिशत विद्युतीकृत गाँवों के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है? नंबर एक, आंध्र प्रदेश, नंबर दो, गुजरात, नंबर तीन, केरल, नंबर चार, हरियाणा। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला व दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल पहला और चौथा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा। अड़तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रोटेम अध्यक्ष की नियुक्ति से संबंध है? ऑप्शन ए केवल राष्ट्रपति, ऑप्शन बी केवल राष्ट्रपति एवं लोकसभा के सदस्य, ऑप्शन सी लोकसभा के सदस्य, संसदीय मामलों के मंत्री और राष्ट्रपति, ऑप्शन डी राष्ट्रपति, संसदीय मामलों के मंत्री और लोकसभा उपाध्यक्ष। उत्तर है ऑप्शन सी लोकसभा के सदस्य, संसदीय मामलों के मंत्री और राष्ट्रपति। उनचालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की चट्टानें धारवाड़ प्रणाली से संबंधित है? नंबर एक अरावली, नंबर दो काराकोरम पहाड़ियाँ, नंबर तीन मेघालय का पठार, नंबर चार धारवाड़ क्षेत्र। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल पहला, तीसरा और चौथा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला, तीसरा और चौथा। प्रश्न संख्या चालीस, सिंटेक्सियल बैंड्स ऐसे बिंदु हैं जहाँ हिमालय पर्वतमालाएँ एक धुराग्रही बिंदु के चारों ओर मुड़ती हुई प्रतीत होती है। सिंटेक्सियल बैंड्स के संबंध में निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए, वे इंडियन प्लेट की घूर्णात्मक गतिविधि के प्रमाण है। ऑप्शन बी, वे हिमालय में महासागरीय क्रस्ट की उपस्थिति का संकेत करते हैं। ऑप्शन सी, वे धरातल पर एस्थेनोस्फीयर द्वारा लगाए जाने वाले चरम दबाव के बिंदु हैं। ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी सही हैं। उत्तर है ऑप्शन ए, वे इंडियन प्लेट की घूर्णात्मक गतिविधि के प्रमाण हैं। इकतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अपकेंद्रण प्रक्रिया की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए, ये ठोस तरल कोलाइडी विलयन के अवयवों के पृथक्करण की प्रक्रिया है। ऑप्शन बी, ये जल शोधन की प्रक्रिया है जो पेयजल से आयनों का निष्कर्षण करने के लिए अर्धपारगम्य झिल्ली का उपयोग करती है। ऑप्शन सी, ये विद्युत विभवांतर के प्रभाव में लवण आयनों को एक विलयन से दूसरे विलयन में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया है। ऑप्शन डी, ये तीव्र हवा का उपयोग करके दानों को भूसे से पृथक करने की प्रक्रिया है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये ठोस, तरल, कोलाइडी विलयन के अवयवों के पृथक्करण की प्रक्रिया है। बयालीसवां प्रश्न, हाल ही में सुर्खियों में देखा गया ऑपरेशन थंडरबर्ड क्या है? ऑप्शन ए, हिंद महासागर में समुद्री डकैती प्रतिरोधी सैन्य कार्रवाई। ऑप्शन बी, सीरिया में संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में शांति कार्रवाई। ऑप्शन सी, इंटरपोल के नेतृत्व में वन्य जीव एवं इमारती लकड़ी संबंधी अवैध व्यापार से निपटने हेतु तो वैश्विक अभियान। ऑप्शन डी, भारतीय नागरिकों को यमन से निकालने के लिए भारतीय सशस्त्र सेनाओं का अभियान। उत्तर ऑप्शन सी, इंटरपोल के नेतृत्व में वन्य जीव एवं इमारती लकड़ी संबंधी अवैध व्यापार से निपटने हेतु वैश्विक अभियान। तिरतालीसवां प्रश्न, नयनारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वे भगवान शिव की उपासना करते थे। नंबर दो, उनमें मुख्य रूप से उच्च वर्ण के ब्राह्मण सम्मिलित थे। नंबर तीन, तेवारम और तिरुवक्कम उनके गीतों के संग्रह है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। पृष्ठ संख्या तिहत्तर। प्रश्न संख्या चवालीस, सुब्रमण्यम अय्यर ने निम्नलिखित में से किसके विरोध में अपनी नाइट की पदवी का त्याग कर दिया? ऑप्शन ए, कांग्रेस द्वारा संविधानेतर साधनों को अपनाया जाना। ऑप्शन बी, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान करना। ऑप्शन सी, अंग्रेजों द्वारा स्वदेशी आंदोलन का दमन। ऑप्शन डी, एनी बेसेंट की गिरफ्तारी। उत्तर है ऑप्शन डी, एनी बेसेंट की गिरफ्तारी। पैंतालीसवां प्रश्न, संसदीय फोरम मंत्रियों और अधिकारियों के लिए महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के एक प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करते हैं। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, उनका उल्लेख संसद के दोनों सदनों के कार्य संचालन नियमों में किया गया है। नंबर दो, लोकसभा अध्यक्ष सभी फोरम का पदेन अध्यक्ष होता है। नंबर तीन, फोरम के सदस्यों का कार्यकाल संबंधित सदनों में उनकी सदस्यता की अवधि से संबंध होता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, केवल दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा। छियालीसवां प्रश्न, वैज्ञानिकों द्वारा हाल ही में विकसित किया गया ग्रसोलीन क्या है? ऑप्शन ए, घास से व्युत्पन्न एक जैव ईंधन। ऑप्शन बी, घास से विकसित एक कीट निरोधक। ऑप्शन सी, एक कार्बनिक अग्नि प्रतिरोधी लेप। ऑप्शन डी, घास से बनाया गया एक त्वचा देखभाल उत्पाद। उत्तर है ऑप्शन ए, घास से व्युत्पन्न एक जैव ईंधन। सैतालीसवां प्रश्न, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ई एम आर एस एस का उद्देश्य दूरस्थ क्षेत्रों में अनुसूचित जनजाति के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण माध्यमिक और उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान करना है। नंबर दो, ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। अड़तालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किन संगठनों या संस्थाओं के निर्दिष्ट अधिकारी केंद्रीय सतर्कता आयोग के अधिकार क्षेत्र के विषय होते हैं? नंबर एक, reserve bank of India. Number दो, भारतीय जीवन बीमा निगम। नंबर तीन, अखिल भारतीय सेवाएँ। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उनचासवां प्रश्न, रिट क्षेत्राधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, यद्यपि उच्च न्यायालय रिट क्षेत्राधिकार का उपयोग करने से इनकार कर सकता है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ऐसा नहीं कर सकता। नंबर दो, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय दोनों केवल मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए रिट जारी कर सकते हैं। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या पचास, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से भारत में एड वैलोरम टैक्स का या के उदाहरण है? नंबर एक संपत्ति कर, नंबर दो सीमा शुल्क, नंबर तीन सिगरेट पर उत्पाद कर। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। इक्यावनवां प्रश्न, राज्यपाल के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वो राज्य के किसी भी कानून के विरुद्ध किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी भी व्यक्ति का दंड परिवर्तित कर सकता है। नंबर दो, वो आंग्ल भारतीय समुदाय से राज्य विधानसभा में दो सदस्य मनोनीत कर सकता है। नंबर तीन, वो राज्य सरकार की ओर से अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ और समझौते कर सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला। प्रश्न संख्या बावन, निम्नलिखित में से कौन सा एक्स सीटू बायो रेमेडिएशन का उदाहरण है? Option A bioventing, option B biosparging, option C bio augmentation, option D biopiles. उत्तर है ऑप्शन डी बायोपाइल्स।
तिरपनवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे या किन्हें भौगोलिक संकेतक का दर्जा दिया गया है? नंबर एक, आंध्र प्रदेश की श्री कलाहस्ती कलमकारी। नंबर दो, पंजाब की फुलकारी। नंबर तीन, असम का मूगा रेशम। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। चौवनवा प्रश्न, सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, चेनाब सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। नंबर दो, झेलम हरी के झील के निकट सतलुज में मिलती है। नंबर तीन, रावी श्रीनगर से होकर बहती है और वूलर झील से होकर गुजरती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। पचपनवा प्रश्न, वो भूमध्य रेखीय फसल है किंतु विक्षेप परिस्थितियों में इसे उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में भी उगाया जाता है। इसके लिए 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान के साथ नमी युक्त और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। इसे अधिकांशतः जल ठहराव से बचाने के लिए चिकनी मिट्टी और ढलान युक्त स्थलाकृति वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है। उपर्युक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस फसल का वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए गन्ना, ऑप्शन बी रबड़, ऑप्शन सी मक्का, ऑप्शन डी गेहूँ। उत्तर है ऑप्शन बी रबड़। पृष्ठ संख्या चौहत्तर, प्रश्न संख्या छप्पन, निम्नलिखित में से कौन से कारक भारत में ऑलिव रिडले कछुओं के नीडन नेस्टिंग के लिए खतरा उत्पन्न करते हैं? नंबर एक, समुद्र तट का अपरदन। नंबर दो, चक्रवात। नंबर तीन, समुद्र तटों पर कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था। नंबर चार, मशीनीकृत मत्स्यन। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। सत्तावनवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का या के कारण था या थे? नंबर एक, अंग्रेजों द्वारा प्रचलित नई बागानी प्रणाली। नंबर दो, ईसाई मिशनरियों द्वारा लोकप्रिय बनाई जा रही पश्चिमी शिक्षा और संस्कृति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा।
प्रश्न संख्या अट्ठावन। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये एक वैधानिक निकाय है। नंबर दो, इसे विभिन्न कृषि उत्पादों के निर्यात के संवर्धन और विकास का उत्तरदायित्व सौंपा गया है। नंबर तीन, ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन काम करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उनसठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? नंबर एक, सुवर्ण रेखा। नंबर दो, वंशधारा। नंबर तीन, पेरियार। नंबर चार, वेगई। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। प्रश्न संख्या साठ। निम्नलिखित में से कौन सी पवनें दबाव प्रवणता बल और कोरियोलिस बल के बीच संतुलन के कारण समदाब रेखा के समानांतर बहती है? ऑप्शन ए, कैटाटेबैटिक पवनें। ऑप्शन बी, एनाबेटिक पवनें। ऑप्शन सी, जियोस्ट्रॉफिक पवनें। ऑप्शन डी, कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन सी, जियोस्ट्रॉफिक पवनें। इकसठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से आरबीआई की क्रियाओं, ओपन मार्केट ऑपरेशंस का वर्णन करता है? ऑप्शन ए, राजकोषीय हुंडियों के बदले में सरकार के लिए मुद्रा जारी करना। ऑप्शन बी, मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित करने के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री या खरीद करना। ऑप्शन सी, स्थिर विनिमय दर बनाए रखने के लिए विदेशी आरक्षित मुद्रा की बिक्री या खरीद करना। ऑप्शन डी, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के एनपीए की बिक्री या खरीद करना। उत्तर है ऑप्शन बी, मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित करने के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री या खरीद करना। बासठवां प्रश्न, निम्नलिखित उत्पादों पर विचार कीजिए। नंबर एक, दूध। नंबर दो, नमक। नंबर तीन, सिगरेट। उपर्युक्त उत्पादों में से किसकी मांग की कम कीमत लोच होगी? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। तिरसठवां प्रश्न, बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, इसका उद्देश्य मौद्रिक और वित्तीय स्थिरता का अनुगमन करने में केंद्रीय बैंकों की सहायता करना है। नंबर दो, ये जमाएँ स्वीकार करता है और निजी व्यक्तियों और कॉरपोरेट संस्थाओं को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करता है। नंबर तीन, भारत बीआईएस का सदस्य है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला।
चौसठवां प्रश्न, बूंदी चित्रकला शैली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये लघु चित्रकला का एक रूप है। नंबर दो, इस चित्रकला के विषयों के रूप में केवल धर्मनिरपेक्ष विषयों का उपयोग किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए, केवल पहला। प्रश्न संख्या पैंसठ, निम्नलिखित में से कौन सा फॉरेंसिक विश्लेषण के लिए मानव डीएनए का संभावित स्रोत नहीं है? नंबर एक, लार। नंबर दो, लाल रक्त कोशिकाएँ। नंबर तीन, बाल। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, पहला और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल दूसरा। प्रश्न संख्या छियासठ, निम्नलिखित में से कौन सी सूचक प्रजाति या प्रजातियाँ इंडिकेटर स्पीशीज हैं? नंबर एक, गौरैया। नंबर दो, ट्यूबीफेक्स। नंबर तीन, रिवर ओटर, नदी का उदबिलाव। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। सड़सठवां प्रश्न, संसद के सदन में सत्रावसान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये केवल बैठकें न कि सदन का सत्र समाप्त करना है। नंबर दो, ऐसा सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाता है। नंबर तीन, इससे सदन के समक्ष लंबित विधेयक प्रभावित नहीं होते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, केवल तीसरा। पृष्ठ संख्या पिचहत्तर। अड़सठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी भारत इस्लामी वास्तुकला की विशेषता या विशेषताएँ हैं? नंबर एक, अरबस्क विधि। नंबर दो, चार बाग विधि। नंबर तीन, अलंकरण के साधन के रूप में सुलेखन का प्रयोग। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उनहत्तरवां प्रश्न, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम शीघ्र ही दोपहिया वाहनों के लिए अनिवार्य कर दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम के लाभ है? नंबर एक, अनियंत्रित फिसलने से बचाता है। नंबर दो, दोपहिया वाहनों की लागत कम करता है। नंबर तीन, ब्रेक की गतिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके दक्षता बढ़ाता है।
दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या सत्तर। एड्स, तपेदिक और मलेरिया के लिए ग्लोबल फंड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये सरकारों, नागरिक समाज और निजी क्षेत्र के बीच भागीदारी संगठन है। नंबर दो, इसकी स्थापना विश्व स्वास्थ्य संगठन के तत्वाधान में की गई है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। इकहत्तरवां प्रश्न, अल्पना लोक परंपरा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नंबर एक, ये पश्चिम बंगाल की लोक कला है। ऑप्शन दो, इसमें घर की फर्श और दीवारों पर चित्र बनाए जाते हैं। नंबर तीन, चित्र बाँस से बनी विशेष कूची से बनाए जाते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। बहत्तरवां प्रश्न, भारतीय फार्माकोपिया आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये रसायन और उर्वरक मंत्रालय के तहत आने वाली स्वायत्त संस्था है। नंबर दो, यह नियमित रूप से रोगों के उपचार के लिए सामान्यतः आवश्यक दवाओं के मानकों में सुधार करता है। नंबर तीन, ये भारत की राष्ट्रीय फॉर्मुलरी का प्रकाशन कर जेनेरिक दवाओं के विवेकपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देता है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा। तिहत्तरवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन लोकतांत्रिक राज्य के रूप में भारत का वर्णन करता है? ऑप्शन ए मूल अधिकार, ऑप्शन बी प्रस्तावना, ऑप्शन सी सातवीं अनुसूची, ऑप्शन डी राज्य के नीति निदेशक तत्व। उत्तर है ऑप्शन बी प्रस्तावना। चौहत्तरवां प्रश्न, सीमाई करुवेलम वृक्ष प्रजातियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये ऐसी तेजी से फैलने वाली प्रजातियाँ हैं जो भूजल अवशोषित करके स्थानीय पारिस्थितिकी तंत्र को बाधित करती है। नंबर दो, मूलतः ये पश्चिम अफ्रीका में पाई जाती है। नंबर तीन, भारत में ये वृक्ष पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा।
पिचहत्तरवां प्रश्न, रक्षा के संदर्भ में हाल ही में सुर्खियों में रहा या रही स्वाति क्या है? ऑप्शन ए, स्वदेशी रूप से विकसित हथियार का पता लगाने वाला रडार। ऑप्शन बी, स्वदेशी रूप से निर्मित डीजल इलेक्ट्रिक आक्रमण पनडुब्बियाँ। ऑप्शन सी, अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल। ऑप्शन डी, सशस्त्र बलों के लिए समर्पित संचार उपग्रह। उत्तर है ऑप्शन ए, स्वदेशी रूप से विकसित हथियार का पता लगाने वाला रडार। प्रश्न संख्या छिहत्तर, सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, सर्वोच्च न्यायालय का सत्र आयोजित करने के लिए स्थायी न्यायाधीशों की गणपूर्ति कम होने पर इनकी नियुक्ति की जाती है। नंबर दो, भारत के मुख्य न्यायाधीश की अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा इन्हें नियुक्त किया जाता है। नंबर तीन, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश तदर्थ न्यायाधीश के रूप में नियुक्त नहीं किया जा सकता है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला। सतहत्तरवां प्रश्न, व्यक्तिगत सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये क्रिप्स प्रस्तावों के विरुद्ध आरंभ किया गया था। नंबर दो, व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने का निर्णय कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन में लिया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा। अठहत्तरवां प्रश्न, रेटून शस्यन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, इसमें पिछली फसल की ठूंठ यानी पेड़ी से उत्तरोत्तर रूप से फसलें उगाना सम्मिलित है। नंबर दो, इसका उपयोग गन्ने की खेती के लिए किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों। प्रश्न संख्या उन्यासी, United Nations Board of Auditors के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये संयुक्त राष्ट्र संघ संगठन तथा उसकी निधियों एवं कार्यक्रमों के लेखों का लेखा परीक्षण करता है। नंबर दो, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों। पृष्ठ संख्या छिहत्तर।
प्रश्न संख्या अस्सी। वे महान सामाजिक सुधारक थे। उन्होंने वायकॉम सत्याग्रह में भाग लिया था। उन्होंने समर्थन किया था कि कांग्रेस को सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व स्वीकार करना चाहिए। यूनेस्को द्वारा उन्हें एशिया के सुकरात की पदवी दी गई है। उपर्युक्त परिच्छेद द्वारा निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व का सर्वाधिक वर्णन किया गया है? Option A Periyar E V Ramaswamy, option B V V S Iyer, option C Sant Ramalinga, option D T K Madhavan. उत्तर है option A Periyar E V Ramaswamy. इक्यासीवा प्रश्न, डेरिवेटिव्स व्युत्पन्न के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये ऐसी प्रतिभूतियाँ हैं जिनकी कीमत एक या अधिक अंतर्निहित परिसंपत्तियों से व्युत्पन्न होती है। नंबर दो, इनका स्टॉक एक्सचेंज पर व्यापार नहीं किया जा सकता। नंबर तीन, इनका निवेश जोखिमों के विरुद्ध हेजिंग के लिए उपयोग किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा। बयासीवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार संरक्षणवाद के विभिन्न रूपों को इंगित करता है? ऑप्शन एक आयात पर कर, ऑप्शन दो बौद्धिक संपदा कानून, ऑप्शन तीन वीजा शुल्क में वृद्धि। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। तिरासीवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक, कार्य सिद्धांत शिरोमणि का मिलान विद्वान ब्रह्मगुप्त से। नंबर दो, कार्य शुल्व सूत्र का मिलान विद्वान बौधायन से। नंबर तीन, कार्य गणित सार संग्रह का मिलान विद्वान महावीराचार्य से। उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा या कौन से सही सुमेलित है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा। चौरासीवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक, राष्ट्रीय उद्यान दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य सिक्किम से। नंबर दो, राष्ट्रीय उद्यान कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य मध्य प्रदेश से। नंबर तीन, राष्ट्रीय उद्यान फोंगपुई राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य असम से।
उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा या कौन से सही सुमेलित है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा। यानी नंबर दो, राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य मध्य प्रदेश से सही सुमेलित है। पिचासीवा प्रश्न, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। नंबर एक, संघ लोक सेवा आयोग कार्यालय का प्रशासनिक व्यय। नंबर दो, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कार्यालय का प्रशासनिक व्यय। नंबर तीन, सर्वोच्च न्यायालय का प्रशासनिक व्यय। इनमें से कौन सा या कौन से व्यय भारत की समेकित निधि से किया या किए जाता या जाते हैं? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। छियासीवां प्रश्न, अर्थव्यवस्था के संदर्भ में मुद्रास्फीति कर पद निम्नलिखित में से क्या संदर्भित करता है? ऑप्शन ए, कम करों के कारण मुद्रास्फीति में वृद्धि। ऑप्शन बी, कर के रूप में भुगतान किए गए पारिश्रमिक का उच्च अनुपात। ऑप्शन सी, मुद्रास्फीति के कारण नकदी के मूल्य में कमी। ऑप्शन डी, मुद्रा पर अल्पकालिक सट्टेबाजी को दंडित करने के लिए कर। उत्तर है ऑप्शन सी, मुद्रास्फीति के कारण नकदी के मूल्य में कमी। सतासीवां प्रश्न, मानव रक्त के संदर्भ में आरएच फैक्टर क्या है? ऑप्शन ए, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीजन। ऑप्शन बी, रक्त का थक्का जमने के लिए उत्तरदायी एंजाइम। ऑप्शन सी, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीबॉडी। ऑप्शन डी, रक्त में ऑक्सीजन ले जाने के लिए उत्तरदायी प्रोटीन। उत्तर है ऑप्शन ए, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीजन। अठासीवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ब्रिटिश शासन की आर्थिक नीतियों का प्रभाव है? नंबर एक, भारतीय अर्थव्यवस्था का ग्रामीणीकरण। नंबर दो, भारतीय कृषि का व्यवसायीकरण। नंबर तीन, भारत में विदेशी व्यापारिक निवेश का आरंभ। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। नवासीवां प्रश्न, क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी आरसीईपी समझौता ASEAN A S E A N plus छह एफटीए भागीदारों के बीच प्रस्तावित है। निम्नलिखित में से कौन से आरसीईपी सदस्य हैं? नंबर एक, म्यांमार। नंबर दो, भारत। नंबर तीन, रूस। नंबर चार, इंडोनेशिया। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और चौथा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। ऑप्शन डी, केवल दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा।
प्रश्न संख्या नब्बे। बाल अधिकारों के संदर्भ में भारत में निम्नलिखित में से किस या किन अभिसमय या कन्वेंशन अभिसमयों का पक्षकार है? नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय बाल अपहरण के नागरिक पहलुओं पर हेग कन्वेंशन। नंबर दो, न्यूनतम आयु कन्वेंशन। नंबर तीन, बाल अधिकारों पर यूएन कन्वेंशन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा। इक्यानवेवा प्रश्न। माइक्रोप्लास्टिक के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। नंबर एक, इनके स्रोतों में सौंदर्य, प्रसाधन, वस्त्र और औद्योगिक प्रक्रियाएँ सम्मिलित है। नंबर दो, ये समुद्री और जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों में बने रह सकते हैं। नंबर तीन, ये ग्रेट पैसिफिक गार्बेज पैच के अधिकांश भाग का निर्माण करते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। बयानवेवा प्रश्न। क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, क्रूज मिसाइलें हवा से नहीं प्रक्षेपित की जा सकती, जबकि बैलिस्टिक मिसाइलें हवा से प्रक्षेपित की जा सकती हैं। नंबर दो, बैलिस्टिक मिसाइल का प्रक्षेप पथ उसकी उड़ान के दौरान परिवर्तित किया जा सकता है, जबकि क्रूज मिसाइलों के प्रक्षेप पथ में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। तिरानबेवा प्रश्न, प्राकृतिक तटबंध और विसर्पी रोधिका पॉइंट बार निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए, बहते पानी की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन बी, बहते पानी की अपरदनकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन सी, हिम नदियों की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन डी, हिम नदियों की अपरदनकारी भू आकृतियाँ। उत्तर है ऑप्शन ए, बहते पानी की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ। चौरानबेवा प्रश्न, संघ लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, राष्ट्रपति के पास क्षेत्राधिकार में विस्तार करने की शक्ति है। नंबर दो, नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में पदों का आरक्षण करते समय सरकार को संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श करना पड़ता है। नंबर तीन, संघ लोक सेवा आयोग का परामर्श स्वीकार न करने के सभी प्रकरण केंद्रीय कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा अवश्य अनुमोदित किए जाने चाहिए। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा।
पचानवेवा प्रश्न, एक व्यक्ति प्रशिक्षण पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ देता है। हालाँकि प्रशिक्षण पूरा करने के बाद उसे अपेक्षित मजदूरी पर अपना वरीय काम नहीं मिलता। उपर्युक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस प्रकार की बेरोजगारी का वर्णन मिलता है? ऑप्शन ए, प्रच्छन्न बेरोजगारी। ऑप्शन बी, घर्षणात्मक बेरोजगारी। ऑप्शन सी, संरचनात्मक बेरोजगारी। ऑप्शन डी, चक्रीय बेरोजगारी। उत्तर है ऑप्शन बी, घर्षणात्मक बेरोजगारी। छियानवेवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एज इफ़ेक्ट को सर्वश्रेष्ठ ढंग से परिभाषित करता है? ऑप्शन ए, ये दो पर्यावासों की सीमा पर आबादी या सामुदायिक में संरचना होने वाले परिवर्तनों को संदर्भित करता है। ऑप्शन बी, ये उच्चतम पोषण स्तर में सर्वोच्च भक्षक प्रजातियों पर पड़ने वाले जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को संदर्भित करता है। ऑप्शन सी, ये पृथ्वी के ध्रुवीय क्षेत्रों के किनारों पर प्रजातियों की विविधता में कमी को संदर्भित करता है। ऑप्शन डी, ये खाद्य जाल में असंतुलन के कारण होने वाली विशेष प्रजाति की लगभग विलुप्ति को संदर्भित करता है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये दो पर्यावासों की सीमा पर आबादी या सामुदायिक में संरचना होने वाले परिवर्तनों को संदर्भित करता है। सत्तानवेवा प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी समुद्र में तेल रिसाव के बाद क्लीन अप करने के लिए केंद्रीय समन्वय प्राधिकरण है? ऑप्शन ए, राष्ट्रीय तटरक्षक बल। ऑप्शन बी, पोत परिवहन मंत्रालय। ऑप्शन सी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। ऑप्शन डी, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। उत्तर है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय तटरक्षक बल। अठानवेवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से अफ्रीकी देश अटलांटिक महासागर के तट पर हैं? नंबर एक, नामीबिया। नंबर दो, कांगो। नंबर तीन, नाइजर। नंबर चार, नाइजीरिया। दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला, तीसरा और चौथा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन डी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। निन्यानवेवा प्रश्न, ये गहरा भूरे रंग का कम ऊंचाई वाला मेघ होता है। ये हिम या जल के रूप में निरंतर वर्षा कराता है। ये धरातल से तीन हज़ार मीटर तक की ऊंचाई पर पाया जाता है। ऑप्शन ए, पक्षाभ स्तरीय मेघ, सीरोस्ट्रेटस क्लाउड। ऑप्शन बी, स्तरीय कपासी मेघ, स्ट्रेटोक्यूमुलस क्लाउड। ऑप्शन सी, पक्षाभ कपासी मेघ, सिरोक्यूमुलस क्लाउड। ऑप्शन डी, वर्षा स्तरीय मेघ, निम्बोस्ट्रेटस क्लाउड। उत्तर है ऑप्शन डी, वर्षा स्तरीय मेघ, निम्बोस्ट्रेटस क्लाउड।
प्रश्न संख्या सौ, भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, संसद के पास महान्यायवादी पद के लिए कार्यकाल और पारिश्रमिक नियत करने की शक्ति है। नंबर दो, सरकार का पूर्णकालिक अधिवक्ता होने के नाते उसके लिए निजी वकालत निषिद्ध है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। पृष्ठ संख्या अठहत्तर। मॉक टेस्ट सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा बाय KAUTILYA ACADEMY इंदौर। प्रश्न पत्र एक, सामान्य अध्ययन जनरल स्टडीज जीएस। प्रश्न संख्या एक, दक्षिण उपक्षेत्रीय आर्थिक सहयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये पूर्व और दक्षिण पूर्व एशिया में अंतर्क्षेत्रीय व्यापार को बढ़ावा देने वाले multi modal cross border transport networks को सुदृढ़ करने का प्रयास करता है। नंबर दो, ये दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ के तत्वाधान में कार्य करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या दो, बैंकिंग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प हेयर कट शब्द का सर्वश्रेष्ठ वर्णन करता है? ऑप्शन ए, ये ऋण की राशि एवं संपार्श्विक के रूप में उपयोग की जाने वाली परिसंपत्ति के वास्तविक मूल्य के बीच अंतर है। ऑप्शन बी, यह आवश्यक रिजर्व है जिसे वाणिज्यिक बैंकों को स्वर्ण एवं सरकार द्वारा अनुमोदित प्रतिभूतियों के रूप में बनाए रखने की आवश्यकता होती है। सी, यह ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा नए सिरे से पुनर्गठित सभी ऋणों को अशोध्य ऋणों के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। डी, ये प्रक्रियाओं का पुनर्गठन कर एवं कर्मचारियों की संख्या में कमी करके बैंकिंग कर्मचारी वर्ग के स्टाफ में छंटनी करने की प्रक्रिया है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये ऋण की राशि एवं संपार्श्विक के रूप में उपयोग की जाने वाली परिसंपत्ति के वास्तविक मूल्य के बीच अंतर है। प्रश्न संख्या तीन, मिर्च की खेती के लिए निम्नलिखित परिस्थितियों में से कौन सी उपयुक्त है? नंबर एक, सामान्य तापमान के साथ गर्म और आर्द्र जलवायु। नंबर दो, 200 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा। नंबर तीन, अम्लीय मृदा प्रकार। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला।
प्रश्न संख्या चार, नदियों के रेत खनन का या के निम्नलिखित में से कौन सा या से परिणाम सही है? नंबर एक, भूजल में कमी। नंबर दो, नद तटीय वनस्पतियों और जीवों का नष्ट होना। नंबर तीन, जल की गुणवत्ता में गिरावट। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल दूसरा। ऑप्शन बी, पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन डी, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन बी, पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या पाँच, भारतीय प्रेस और साहित्य ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। निम्नलिखित में से कौन सी भूमिका या भूमिकाओं को इसके लिए उत्तरदायी ठहराया जा सकता है? नंबर एक, राजनीतिक विचारों के आदान प्रदान के लिए प्लेटफॉर्म प्रदान करना। नंबर दो, न केवल स्वशासन के आधुनिक विचारों अपितु क्रांतिकारी विचारों का भी प्रसार। नंबर तीन, जनता के बीच राष्ट्रीय चेतना का निर्माण करने में सहायता की। दिए गए कोड का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या छह, संयुक्त राज्य अमेरिका में फेडरल इंटरेस्ट रेट में वृद्धि का या के भारत में निम्न में से कौन सा या से प्रभाव हो सकता है? नंबर एक, भारतीय रुपए की तुलना में अमेरिकी डॉलर का मजबूत होना। नंबर दो, भारत में विदेशी पोर्टफोलियो निवेश में कमी। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों। प्रश्न संख्या सात, खाद्य और पोषण सुरक्षा सूचना प्रणालियों को मजबूत करने के लिए वैश्विक पहल फूड सिक्योरिटी इंफॉर्मेशन नेटवर्क निम्नलिखित में से किनकी संयुक्त पहल है? नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय कृषि विकास कोष। नंबर दो, विश्व खाद्य कार्यक्रम। नंबर तीन, अंतर्राष्ट्रीय खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान। नंबर चार, खाद्य और कृषि संगठन। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी केवल तीसरा और चौथा। ऑप्शन डी केवल पहला और चौथा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। प्रश्न संख्या आठ, भुगतान संतुलन में अदृश्य भुगतान के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसका या किनका विवरण दिया जाता है? नंबर एक, विदेशी प्रवासियों से प्रेषित धन। नंबर दो, सॉफ्टवेयर सेवाओं का निर्यात। नंबर तीन, भारत में विदेशी प्रत्यक्ष निवेश। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। पृष्ठ संख्या सत्तर।
प्रश्न संख्या नौ, निम्नलिखित में से भारत में लवण जल झीलें कौन सी हैं? नंबर एक, लोनार झील। नंबर दो, सांभर झील। नंबर तीन, सोमोरिरी झील। नंबर चार, वूलर झील। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला, दूसरा व तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और चौथा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन ए, केवल पहला, दूसरा व तीसरा। प्रश्न संख्या दस, निम्नलिखित संसदीय समितियों में से कौन सी संसद के दोनों सदनों की संयुक्त समिति या समितियाँ हैं? नंबर एक, प्राक समिति। नंबर दो, अनुसूचित जाति एवं जनजाति कल्याण समिति। नंबर तीन, महिला सशक्तिकरण संबंधी समिति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या ग्यारह, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक, सत्र नागपुर। युग्म है निर्णय, रियासतों में लोग भारतीय राष्ट्रीय 1920 कांग्रेस हेतु नामांकन करवा सकते हैं। नंबर दो, सत्र हरिपुरा। युग्म है निर्णय, रियासतों के लिए पूर्व स्वराज की 1938 मांग को सम्मिलित किया गया। नंबर तीन, सत्र त्रिपुरी। युग्म है निर्णय, रियासतों में आंदोलन का नेतृत्व उन्नीस सौ उनचालीस करने के लिए कांग्रेस पर कोई रोक नहीं। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल तीसरा, ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी केवल पहला और दूसरा। उत्तर है ऑप्शन बी पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या बारह, सार्वजनिक वित्तीय प्रबंधन प्रणाली के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये फंड जारी करने के संबंध में निगरानी रखने एवं उनके उपयोग का निरीक्षण करने हेतु एक एकीकृत प्लेटफॉर्म है। नंबर दो, केंद्र सरकार की सभी सार्वजनिक उधारी इसके माध्यम से निष्पादित की जाती है। नंबर तीन, इसका प्रशासन व्यय विभाग द्वारा किया जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या तेरह, हाल ही में समाचार में देखा गया सूर्य किरण ग्यारह क्या है? ऑप्शन ए राष्ट्रीय स्तरीय संयुक्त आपदा प्रबंधन अभ्यास, ऑप्शन बी भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास, ऑप्शन सी संयुक्त राज्य अमेरिका, जापान और भारत को सम्मिलित करने वाला त्रिपक्षीय नौसेना अभ्यास, ऑप्शन डी लगभग तीन सौ अट्ठावन देशों के बीच एक बहुपक्षीय जलस्थली अभ्यास। उत्तर है ऑप्शन बी भारत और नेपाल के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास।
प्रश्न संख्या चौदह। प्रश्नकाल के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, अतारांकित प्रश्न के लिए मौखिक उत्तर की आवश्यकता होती है। नंबर दो, तारांकित प्रश्न के बाद पूरक प्रश्नों को नहीं पूछा जा सकता। नंबर तीन, अल्प सूचना वाले प्रश्न ऐसे प्रश्न होते हैं जिन्हें न्यूनतम एक महीने का नोटिस देने के बाद पूछा जाता है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, उक्त कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन डी, उक्त कोई नहीं। प्रश्न संख्या पंद्रह। देश में निवेश एवं ईज ऑफ़ डूइंग बिज़नेस हेतु हाल ही में सरकार द्वारा की गई पहल या पहले निम्नलिखित में से कौन सी है? नंबर एक, स्टार्टअप इंडिया। नंबर दो e biz mission mode project. Number तीन, मेक इन इंडिया। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल तीसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। सोलवां प्रश्न। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से बेसिन या क्षेत्र भारत में कच्चे तेल और प्राकृतिक गैस के स्थापित वाणिज्यिक उत्पादन से संबंध है? नंबर एक, कच्छ। नंबर दो, खंभात। नंबर तीन, कृष्णा गोदावरी। दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। सत्रहवां प्रश्न। स्थानीय शहरी शासन के संदर्भ में स्पेशल पर्पज एजेंसी से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये कार्य आधारित निकाय है जिनकी स्थापना केवल निर्दिष्ट गतिविधियों को आरंभ करने के लिए की जाती है। नंबर दो, वे स्थानीय नगर निकायों की अधीनस्थ एजेंसियाँ हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या अठारह। संविधान के अनुच्छेद 22 के संदर्भ में साधारण कानून के तहत गिरफ़्तार किए गए या हिरासत में लिए गए व्यक्ति के लिए निम्नलिखित सुरक्षा उपायों में से कौन सा या कौन से उपलब्ध है? नंबर एक, उसे अपनी गिरफ्तारी के आधारों की सूचना दिए जाने का अधिकार है। नंबर दो, यदि दंडाधिकारी द्वारा हिरासत की अवधि में वृद्धि नहीं की जाती है तो उसे 24 घंटे के बाद रिहा किए जाने का अधिकार है। नंबर तीन, उसे कानूनी पेशेवर द्वारा अपना बचाव करने का अधिकार है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उन्नीसवां प्रश्न, आर्कटिक परिषद के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये अंतर सरकारी फोरम है जिसका उद्देश्य आर्कटिक क्षेत्र के पर्यावरणीय मुद्दों के समाधान पर ध्यान केंद्रित करना है। नंबर दो, इसके सदस्यों में केवल वे देश सम्मिलित हैं जिनका राज्य क्षेत्र आर्कटिक महासागर में अवस्थित है। नंबर तीन, भारत इस परिषद के प्रेक्षक राज्यों में से एक है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी पहला, दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला, दूसरा और तीसरा। पृष्ठ संख्या इकहत्तर। रंग की मोटी निचली और सुसंगत परत वाले मेघ होते हैं। वे धरातल के अत्यधिक निकट पाए जाते हैं। वे वर्षा, हिमपात और ओला युक्त वर्षा से संबंध होते हैं, लेकिन उनके साथ तड़ित मेघ गर्जन या ओला वर्षण नहीं होता है। उपर्युक्त परिच्छेद द्वारा निम्नलिखित में से किस प्रकार के मेघ की व्याख्या की गई है? ए पक्षाभस्तरी मेघ, बी कपासी वर्षी मेघ, सी वर्षा स्तरीय मेघ, डी उच्च स्तरीय मेघ। उत्तर है सी वर्षा स्तरीय मेघ। इक्कीसवां प्रश्न, संविधान द्वारा संसद सदस्य की निर्योग्यता हेतु निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से आधार प्रदान किया या किए गए हैं? नंबर एक, विकृत चित्त। नंबर दो दो या उससे अधिक वर्ष के कारावास की सजा। नंबर तीन, अस्पृश्यता का उपदेश देने या व्यवहार के लिए सजा प्राप्त। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला। प्रश्न संख्या 22 हाल ही में गंगा और यमुना को जीवित व्यक्ति के रूप में घोषित किया गया। इस संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, गंगा नदी उत्तराखंड में अलकनंदा और भगीरथी के संगम से बनती है। नंबर दो, यमुना का उद्गम हिमाचल प्रदेश में यमुनोत्री ग्लेशियर से होता है। नंबर तीन, यमुना गंगा के दाएँ तट की सहायक नदी है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या तेईस, भारत में वन वर्गीकरण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वन क्षेत्र का संदर्भ सरकारी रिकॉर्ड के वन के रूप में दर्ज किए गए किसी भी भौगोलिक क्षेत्र से होता है। नंबर दो, वन आवरण में सौ प्रतिशत वृक्ष वितान घनत्व वाली भूमि सम्मिलित होती है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या चौबीस, शिमला शिष्टमंडल के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? नंबर एक, इसका नेतृत्व सैयद अहमद खान द्वारा किया गया था। नंबर दो, इसने मुसलमानों के लिए संयुक्त निर्वाचक मंडल की मांग की। नंबर तीन, मुसलमानों के लिए पृथक राष्ट्र की मांग का प्रस्ताव सर्वप्रथम इस शिष्टमंडल द्वारा प्रस्तावित किया गया था। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, उक्त कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन डी, उक्त कोई नहीं। प्रश्न संख्या 25 अंतर्राष्ट्रीय निवेश विवाद निपटान केंद्र के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये सरकारों और अंतर्राष्ट्रीय निवेशकों के बीच विधिक विवादों के समाधान के लिए एक आर्बिट्रेशन संस्था है। नंबर दो, ये विश्व बैंक समूह के अंतर्गत एक संगठन है। नंबर तीन, भारत इस संगठन का सदस्य है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला और दूसरा। प्रश्न संख्या 26 हाल के दिनों में भारत में वनों में आग लगने की घटनाएँ बढ़ गई हैं। इस संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वनों में आग लगने की घटनाओं को वृक्ष तने के वार्षिक चक्र में रिकॉर्ड किया जा सकता है। नंबर दो, पूर्वी हिमालय के वन पश्चिमी घाट के वनों की तुलना में आग लगने की घटनाओं के प्रति प्राकृतिक रूप से अधिक संवेदनशील है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या 27 संसद में संघ राज्य क्षेत्रों के प्रतिनिधित्व के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, सभी संघ राज्य क्षेत्रों को लोकसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त है। नंबर दो, केवल दो संघ राज्य क्षेत्रों दिल्ली और पुदुचेरी को राज्यसभा में प्रतिनिधित्व प्राप्त है। नंबर तीन, संविधान में संघ राज्य क्षेत्रों से लोकसभा के लिए सदस्यों के प्रत्यक्ष चुनाव हेतु प्रक्रिया निर्धारित है। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। प्रश्न संख्या 28 निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पब्लिक स्टॉक होल्डिंग प्रोग्राम की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए, इसका संदर्भ देश के केंद्रीय बैंक द्वारा सरकारी प्रतिभूतियों की खरीद से होता है। ऑप्शन बी, ये सार्वजनिक प्रस्ताव का प्रकार है जिसमें किसी कंपनी के शेयर संस्थागत निवेशकों को विक्रय किए जाते हैं।
ऑप्शन सी, ये किसानों से प्रशासित दरों पर खाद्यान्नों की खरीद कर खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का माध्यम है। ऑप्शन डी, ये संयुक्त स्टॉक कंपनी में स्टॉक के एक या अधिक शेयरों का स्वामित्व धारण करना है। उत्तर है ऑप्शन सी, ये किसानों से प्रशासित दरों पर खाद्यान्नों की खरीद कर खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने का माध्यम है। उनतीसवां प्रश्न, निर्यात उत्कृष्टता के शहर निर्धारित क्षेत्रकों में न्यूनतम मान से अधिक मूल्य की वस्तुओं का उत्पादन एवं निर्यात करते हैं और इनमें निर्यात के क्षेत्र में और अधिक वृद्धि की क्षमता होती है। निम्नलिखित शहरों में से कौन सा या कौन से इस श्रेणी में चिन्हित किया या किए गए हैं? नंबर एक, कानपुर। नंबर दो, श्रीनगर। नंबर तीन, सूरत। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या तीस। एग्रो टेररिज्म के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए, इसका तात्पर्य कृषि क्षेत्र में रोग या कीट का जानबूझकर प्रवेश कराना है। ऑप्शन बी, ये कार्य सामाजिक आर्थिक अस्थिरता उत्पन्न करने की दुर्भावनाओं के तहत किया जाता है। ऑप्शन सी, विभिन्न जीवाणु जनित और कवकीय रोग जनकों का कृषि आतंकवाद के एजेंट के रूप में उपयोग किया जा सकता है। ऑप्शन डी, सभी तीनों कथन सही हैं। उत्तर है ऑप्शन डी, सभी तीनों कथन सही हैं। पृष्ठ संख्या बहत्तर। इकतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित समितियों में से किसने हाल ही में केंद्र सरकार के समक्ष सरस्वती नदी के प्रवाह मार्ग का प्रमाण प्रदान करने वाली रिपोर्ट प्रस्तुत की? ऑप्शन ए, के एस वल्दिया समिति। ऑप्शन बी, वोहरा समिति। ऑप्शन सी, मधुकर गुप्ता समिति। ऑप्शन डी, पार्थ मुखोपाध्याय समिति। उत्तर है ऑप्शन ए, के एस वल्दिया समिति। बत्तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से कारक महासागरीय धाराओं को प्रभावित कर सकते हैं? नंबर एक, तटरेखाओं का आकार। नंबर दो, महासागरीय बेसिन की उच्चावचन संरचनाएँ। नंबर तीन, पृथ्वी का घूर्णन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। तैतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों के शेयरधारक हो सकते हैं? नंबर एक, केंद्र सरकार। नंबर दो, राज्य सरकार। नंबर तीन, प्रयोजक बैंक। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। चौंतीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किन प्रजातियों के बीच की पारस्परिक क्रियाएँ सहभोजिता प्रकार की पारस्परिक क्रिया को प्रदर्शित करती है? नंबर एक, चूषक मत्स्य एवं शार्क। नंबर दो, केकड़ा और समुद्री एनीमोन। नंबर तीन, अधिपात एवं वृक्ष।
नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। प्रश्न संख्या पैंतीस। ये विश्व में किसी भी प्राणी की तुलना में सर्वाधिक लंबी दूरी का प्रवसन करती है, जिसमें प्रतिवर्ष इसके उत्तरी अटलांटिक एवं आर्कटिक प्रजनन स्थानों से अंटार्कटिका यात्रा करने वाली समाहित होती है। निम्नलिखित में से कौन सी प्रजाति उपर्युक्त परिच्छेद में वर्णित व्यवहार को प्रदर्शित करती है? Option A humpback whale, option B leatherback turtle, option C dragonfly, option D Arctic tern. Uttar option D Arctic tern. छत्तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प ले फ़ार्मिंग की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए, ये रेशम का उत्पादन करने के लिए रेशम कीट की खेती है। ऑप्शन बी, ये खाद्यान्न के साथ चक्रीय रूप से घास या फलियों को उगाने की पद्धति है। ऑप्शन सी, ये एक ही भूमि पर विभिन्न फ़सलों को साथ साथ उगाने की पद्धति है। ऑप्शन डी, ये पशुधन उत्पादन करने हेतु लक्षित कृषि का प्रकार है। उत्तर है ऑप्शन बी, ये खाद्यान्न के साथ चक्रीय रूप से घास या फलियों को उगाने की पद्धति है। सैंतीसवां प्रश्न, देश में निम्नलिखित में किन राज्यों ने 100 प्रतिशत विद्युतीकृत गाँवों के लक्ष्य को प्राप्त कर लिया है? नंबर एक, आंध्र प्रदेश, नंबर दो, गुजरात, नंबर तीन, केरल, नंबर चार, हरियाणा। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला व दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल पहला और चौथा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा। अड़तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन प्रोटेम अध्यक्ष की नियुक्ति से संबंध है? ऑप्शन ए केवल राष्ट्रपति, ऑप्शन बी केवल राष्ट्रपति एवं लोकसभा के सदस्य, ऑप्शन सी लोकसभा के सदस्य, संसदीय मामलों के मंत्री और राष्ट्रपति, ऑप्शन डी राष्ट्रपति, संसदीय मामलों के मंत्री और लोकसभा उपाध्यक्ष। उत्तर है ऑप्शन सी लोकसभा के सदस्य, संसदीय मामलों के मंत्री और राष्ट्रपति। उनचालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की चट्टानें धारवाड़ प्रणाली से संबंधित है? नंबर एक अरावली, नंबर दो काराकोरम पहाड़ियां, नंबर तीन मेघालय का पठार, नंबर चार धारवाड़ क्षेत्र। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल पहला, तीसरा और चौथा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल पहला, तीसरा और चौथा। प्रश्न संख्या चालीस, सिंटेक्सियल बैंड्स ऐसे बिंदु हैं जहाँ हिमालय पर्वतमालाएँ एक धुराग्रही बिंदु के चारों ओर मुड़ती हुई प्रतीत होती है। सिंटेक्सियल बैंड्स के संबंध में निम्न में से कौन सा विकल्प सही है? ऑप्शन ए, वे इंडियन प्लेट की घूर्णात्मक गतिविधि के प्रमाण है। ऑप्शन बी, वे हिमालय में महासागरीय क्रस्ट की उपस्थिति का संकेत करते हैं।
ऑप्शन सी, वे धरातल पर एस्थेनोस्फीयर द्वारा लगाए जाने वाले चरम दबाव के बिंदु हैं। ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी सही हैं। उत्तर है ऑप्शन ए, वे इंडियन प्लेट की घूर्णात्मक गतिविधि के प्रमाण है। इकतालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अपकेंद्रण प्रक्रिया की सर्वोत्तम व्याख्या करता है? ऑप्शन ए, ये ठोस तरल कोलाइडी विलयन के अवयवों के पृथक्करण की प्रक्रिया है। ऑप्शन बी, ये जल शोधन की प्रक्रिया है जो पेयजल से आयनों का निष्कर्षण करने के लिए अर्धपारगम्य झिल्ली का उपयोग करती है। ऑप्शन सी, ये विद्युत विभवांतर के प्रभाव में लवण आयनों को एक विलयन से दूसरे विलयन में स्थानांतरित करने की प्रक्रिया है। ऑप्शन डी, ये तीव्र हवा का उपयोग करके दानों को भूसे से पृथक करने की प्रक्रिया है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये ठोस तरल कोलाइडी विलयन के अवयवों के पृथक्करण की प्रक्रिया है। बयालीसवां प्रश्न, हाल ही में सुर्खियों में देखा गया ऑपरेशन थंडरबर्ड क्या है? ऑप्शन ए, हिंद महासागर में समुद्री डकैती प्रतिरोधी सैन्य कार्रवाई। ऑप्शन बी, सीरिया में संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व में शांति कार्रवाई। ऑप्शन सी, इंटरपोल के नेतृत्व में वन्य जीव एवं इमारती लकड़ी संबंधी अवैध व्यापार से निपटने हेतु तो वैश्विक अभियान। ऑप्शन डी, भारतीय नागरिकों को यमन से निकालने के लिए भारतीय सशस्त्र सेनाओं का अभियान। उत्तर ऑप्शन सी, इंटरपोल के नेतृत्व में वन्य जीव एवं इमारती लकड़ी संबंधी अवैध व्यापार से निपटने हेतु तो वैश्विक अभियान। तिरतालीसवां प्रश्न, नयनारों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वे भगवान शिव की उपासना करते थे। नंबर दो, उनमें मुख्य रूप से उच्च वर्ण के ब्राह्मण सम्मिलित थे। नंबर तीन, तेवारम और तिरुवक्कम उनके गीतों के संग्रह हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। पृष्ठ संख्या तिहत्तर। प्रश्न संख्या चवालीस, सुब्रमण्यम अय्यर ने निम्नलिखित में से किसके विरोध में अपनी नाइट की पदवी का त्याग कर दिया? ऑप्शन ए, कांग्रेस द्वारा संविधानेतर साधनों को अपनाया जाना। ऑप्शन बी, मुसलमानों के लिए पृथक निर्वाचक मंडल प्रदान करना। ऑप्शन सी, अंग्रेजों द्वारा स्वदेशी आंदोलन का दमन। ऑप्शन डी, एनी बेसेंट की गिरफ्तारी। उत्तर है ऑप्शन डी, एनी बेसेंट की गिरफ्तारी। पैंतालीसवां प्रश्न, संसदीय फोरम मंत्रियों और अधिकारियों के लिए महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा करने के एक प्लेटफॉर्म के रूप में कार्य करते हैं। इसके संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, उनका उल्लेख संसद के दोनों सदनों के कार्य संचालन नियमों में किया गया है। नंबर दो, लोकसभा अध्यक्ष सभी फोरम का पदेन अध्यक्ष होता है। नंबर तीन, फोरम के सदस्यों का कार्यकाल संबंधित सदनों में उनकी सदस्यता की अवधि से संबंध होता है।
नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, केवल दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा। छियालीसवां प्रश्न, वैज्ञानिकों द्वारा हाल ही में विकसित किया गया ग्रसोलीन क्या है? ऑप्शन ए, घास से व्युत्पन्न एक जैव ईंधन। ऑप्शन बी, घास से विकसित एक कीट निरोधक। ऑप्शन सी, एक कार्बनिक अग्नि प्रतिरोधी लेप। ऑप्शन डी, घास से बनाया गया एक त्वचा देखभाल उत्पाद। उत्तर है ऑप्शन ए, घास से व्युत्पन्न एक जैव ईंधन। सैतालीसवां प्रश्न, एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक E M R S S का उद्देश्य दूरस्थ क्षेत्रों में अनुसूचित जनजाति के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण माध्यमिक और उच्च स्तरीय शिक्षा प्रदान करना है। नंबर दो, ये मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। अड़तालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किन संगठनों या संस्थाओं के निर्दिष्ट अधिकारी केंद्रीय सतर्कता आयोग के अधिकार क्षेत्र के विषय होते हैं? नंबर एक, reserve bank of India. Number दो, भारतीय जीवन बीमा निगम। नंबर तीन, अखिल भारतीय सेवाएँ। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उनचासवां प्रश्न, रिट क्षेत्राधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, यद्यपि उच्च न्यायालय रिट क्षेत्राधिकार का उपयोग करने से इनकार कर सकता है, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय ऐसा नहीं कर सकता। नंबर दो, सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय दोनों केवल मूल अधिकारों के संरक्षण के लिए रिट जारी कर सकते हैं। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या पचास, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से भारत में एड वैलोरम टैक्स का या के उदाहरण है? नंबर एक संपत्ति कर, नंबर दो सीमा शुल्क, नंबर तीन सिगरेट पर उत्पाद कर। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। इक्यावनवां प्रश्न, राज्यपाल के पद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, वो राज्य के किसी भी कानून के विरुद्ध किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराए गए किसी भी व्यक्ति का दंड परिवर्तित कर सकता है। नंबर दो, वो आंग्ल भारतीय समुदाय से राज्य विधानसभा में दो सदस्य मनोनीत कर सकता है।
नंबर तीन, वो राज्य सरकार की ओर से अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ और समझौते कर सकता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल पहला। प्रश्न संख्या बावन। निम्नलिखित में से कौन सा एक्स सीटू बायो रेमेडिएशन का उदाहरण है? Option A bioventing, option B biosparging, option C bio augmentation, option D biopiles. उत्तर है ऑप्शन डी बायोपाइल्स। तिरपनवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे या किन्हें भौगोलिक संकेतक का दर्जा दिया गया है? नंबर एक, आंध्र प्रदेश की श्री कलाहस्ती कलमकारी। नंबर दो, पंजाब की फुलकारी। नंबर तीन, असम का मूगा रेशम। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। चौवनवा प्रश्न, सिंधु नदी प्रणाली के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, चेनाब सिंधु की सबसे बड़ी सहायक नदी है। नंबर दो, झेलम हरी के झील के निकट सतलुज में मिलती है। नंबर तीन, रावी श्रीनगर से होकर बहती है और वूलर झील से होकर गुजरती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। पचपनवा प्रश्न, वो भूमध्य रेखीय फसल है किंतु विक्षेप परिस्थितियों में इसे उष्ण कटिबंधीय और उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में भी उगाया जाता है। इसके लिए 200 सेंटीमीटर से भी अधिक वर्षा और 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान के साथ नमी युक्त और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। इसे अधिकांशतः जल ठहराव से बचाने के लिए चिकनी मिट्टी और ढलान युक्त स्थलाकृति वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है। उपर्युक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस फसल का वर्णन किया गया है? ऑप्शन ए गन्ना, ऑप्शन बी रबड़, ऑप्शन सी मक्का, ऑप्शन डी गेहूँ। उत्तर है ऑप्शन बी रबड़। पृष्ठ संख्या चौहत्तर, प्रश्न संख्या छप्पन, निम्नलिखित में से कौन से कारक भारत में ऑलिव रिडले कछुओं के नीडन नेस्टिंग के लिए खतरा उत्पन्न करते हैं? नंबर एक, समुद्र तट का अपरदन। नंबर दो, चक्रवात। नंबर तीन, समुद्र तटों पर कृत्रिम प्रकाश व्यवस्था। नंबर चार, मशीनीकृत मत्स्यन। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल तीसरा और चौथा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, तीसरा और चौथा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा।
सत्तावनवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से अठारह के विद्रोह का या के कारण था या थे? नंबर एक, अंग्रेज़ों द्वारा प्रचलित नई बागानी प्रणाली। नंबर दो, ईसाई मिशनरियों द्वारा लोकप्रिय बनाई जा रही पश्चिमी शिक्षा और संस्कृति। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। प्रश्न संख्या अट्ठावन। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये एक वैधानिक निकाय है। नंबर दो, इसे विभिन्न कृषि उत्पादों के निर्यात के संवर्धन और विकास का उत्तरदायित्व सौंपा गया है। नंबर तीन, ये वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अधीन काम करता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उनसठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी नदियाँ बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? नंबर एक, सुवर्ण रेखा। नंबर दो, वंशधारा। नंबर तीन, पेरियार। नंबर चार, वेगई। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन बी, केवल तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। प्रश्न संख्या साठ। निम्नलिखित में से कौन सी पवनें दबाव प्रवणता बल और कोरियोलिस बल के बीच संतुलन के कारण समदाब रेखा के समानांतर बहती है? ऑप्शन ए, कैटाटेबैटिक पवनें। ऑप्शन बी, एनाबेटिक पवनें। ऑप्शन सी, जियोस्ट्रॉफिक पवनें। ऑप्शन डी, कोई नहीं। उत्तर है ऑप्शन सी, जियोस्ट्रॉफिक पवनें। इकसठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा सही ढंग से आरबीआई की क्रियाओं, ओपन मार्केट ऑपरेशंस का वर्णन करता है? ऑप्शन ए, राजकोषीय हुंडियों के बदले में सरकार के लिए मुद्रा जारी करना। ऑप्शन बी, मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित करने के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री या खरीद करना। ऑप्शन सी, स्थिर विनिमय दर बनाए रखने के लिए विदेशी आरक्षित मुद्रा की बिक्री या खरीद करना। ऑप्शन डी, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के एनपीए की बिक्री या खरीद करना। उत्तर है ऑप्शन बी, मुद्रा की आपूर्ति नियंत्रित करने के लिए सरकारी प्रतिभूतियों की बिक्री या खरीद करना। बासठवां प्रश्न, निम्नलिखित उत्पादों पर विचार कीजिए। नंबर एक, दूध। नंबर दो, नमक। नंबर तीन, सिगरेट। उपर्युक्त उत्पादों में से किसकी मांग की कम कीमत लोच होगी? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। तिरसठवां प्रश्न, बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, इसका उद्देश्य मौद्रिक और वित्तीय स्थिरता का अनुगमन करने में केंद्रीय बैंकों की सहायता करना है। नंबर दो, ये जमाएँ स्वीकार करता है और निजी व्यक्तियों और कॉरपोरेट संस्थाओं को वित्तीय सेवाएँ प्रदान करता है। नंबर तीन, भारत बीआईएस का सदस्य है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला। चौसठवां प्रश्न, बूंदी चित्रकला शैली के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये लघु चित्रकला का एक रूप है। नंबर दो, इस चित्रकला के विषयों के रूप में केवल धर्मनिरपेक्ष विषयों का उपयोग किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या पैंसठ, निम्नलिखित में से कौन सा फॉरेंसिक विश्लेषण के लिए मानव डीएनए का संभावित स्रोत नहीं है? नंबर एक लार, नंबर दो लाल रक्त कोशिकाएँ, नंबर तीन बाल। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा, ऑप्शन डी पहला और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल दूसरा। प्रश्न संख्या छियासठ, निम्नलिखित में से कौन सी सूचक प्रजाति या प्रजातियाँ इंडिकेटर स्पीशीज हैं? नंबर एक गौरैया, नंबर दो ट्यूबीफेक्स, नंबर तीन रिवर ओटर, नदी का ऊदबिलाव। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। सड़सठवां प्रश्न, संसद के सदन में सत्रावसान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये केवल बैठकें न कि सदन का सत्र समाप्त करना है। नंबर दो, ऐसा सदन के पीठासीन अधिकारी द्वारा किया जाता है। नंबर तीन, इससे सदन के समक्ष लंबित विधेयक प्रभावित नहीं होते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी केवल तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी केवल तीसरा। पृष्ठ संख्या पिचहत्तर।
अड़सठवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी भारत इस्लामी वास्तुकला की विशेषता या विशेषताएँ हैं? नंबर एक, अरबस्क विधि। नंबर दो, चार बाग विधि। नंबर तीन, अलंकरण के साधन के रूप में सुलेखन का प्रयोग। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उनहत्तरवां प्रश्न, एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम शीघ्र ही दोपहिया वाहनों के लिए अनिवार्य कर दिया जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम के लाभ है? नंबर एक, अनियंत्रित फिसलने से बचाता है। नंबर दो, दोपहिया वाहनों की लागत कम करता है। नंबर तीन, ब्रेक की गतिज ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करके दक्षता बढ़ाता है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। प्रश्न संख्या सत्तर, एड्स, तपेदिक और मलेरिया के लिए ग्लोबल फंड के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये सरकारों, नागरिक समाज और निजी क्षेत्र के बीच भागीदारी संगठन है। नंबर दो, इसकी स्थापना विश्व स्वास्थ्य संगठन के तत्वाधान में की गई है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला। इकहत्तरवां प्रश्न, अल्पना लोक परंपरा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। नंबर एक, ये पश्चिम बंगाल की लोक कला है। ऑप्शन दो, इसमें घर की फर्श और दीवारों पर चित्र बनाए जाते हैं। नंबर तीन, चित्र बाँस से बनी विशेष कूची से बनाए जाते हैं। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा। बहत्तरवां प्रश्न, भारतीय फार्माकोपिया आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये रसायन और उर्वरक मंत्रालय के तहत आने वाली स्वायत्त संस्था है। नंबर दो, यह नियमित रूप से रोगों के उपचार के लिए सामान्यतः आवश्यक दवाओं के मानकों में सुधार करता है। नंबर तीन, ये भारत की राष्ट्रीय फॉर्मुलरी का प्रकाशन कर जेनेरिक दवाओं के विवेकपूर्ण उपयोग को बढ़ावा देता है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा।
तिहत्तरवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन लोकतांत्रिक राज्य के रूप में भारत का वर्णन करता है? ऑप्शन ए मूल अधिकार, ऑप्शन बी प्रस्तावना, ऑप्शन सी सातवीं अनुसूची, ऑप्शन डी राज्य के नीति निदेशक तत्व। उत्तर है ऑप्शन बी प्रस्तावना। चौहत्तरवां प्रश्न, सीमाई करुवेलम वृक्ष प्रजातियों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये ऐसी तेजी से फैलने वाली प्रजातियाँ हैं जो भूजल अवशोषित करके स्थानीय पारिस्थितिकी तंत्र को बाधित करती है। नंबर दो, मूलतः ये पश्चिम अफ्रीका में पाई जाती है। नंबर तीन, भारत में ये वृक्ष पश्चिमी हिमालय में पाए जाते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा। पिचहत्तरवां प्रश्न, रक्षा के संदर्भ में हाल ही में सुर्खियों में रहा या रही स्वाति क्या है? ऑप्शन ए स्वदेशी रूप से विकसित हथियार का पता लगाने वाला रडार। ऑप्शन बी स्वदेशी रूप से निर्मित डीजल इलेक्ट्रिक आक्रमण पनडुब्बियाँ। ऑप्शन सी अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल। ऑप्शन डी सशस्त्र बलों के लिए समर्पित संचार उपग्रह। उत्तर है ऑप्शन ए स्वदेशी रूप से विकसित हथियार का पता लगाने वाला रडार। प्रश्न संख्या छिहत्तर, सर्वोच्च न्यायालय के तदर्थ न्यायाधीशों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, सर्वोच्च न्यायालय का सत्र आयोजित करने के लिए स्थायी न्यायाधीशों की गणपूर्ति कम होने पर इनकी नियुक्ति की जाती है। नंबर दो, भारत के मुख्य न्यायाधीश की अनुशंसा पर राष्ट्रपति द्वारा इन्हें नियुक्त किया जाता है। नंबर तीन, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश तदर्थ न्यायाधीश के रूप में नियुक्त नहीं किया जा सकता है। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल पहला, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला। सतहत्तरवां प्रश्न, व्यक्तिगत सत्याग्रह के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये क्रिप्स प्रस्तावों के विरुद्ध आरंभ किया गया था। नंबर दो, व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ करने का निर्णय कांग्रेस के रामगढ़ अधिवेशन में लिया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा। अठहत्तरवां प्रश्न, रेटून शस्यन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, इसमें पिछली फसल की ठूंठ यानी पेड़ी से उत्तरोत्तर रूप से फसलें उगाना सम्मिलित है। नंबर दो, इसका उपयोग गन्ने की खेती के लिए किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों, ऑप्शन डी न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी पहला और दूसरा दोनों।
प्रश्न संख्या उन्यासी, United Nations Board of Auditors के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये संयुक्त राष्ट्र संघ संगठन तथा उसकी निधियों एवं कार्यक्रमों के लेखों का लेखा परीक्षण करता है। नंबर दो, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इसके वर्तमान अध्यक्ष हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। पृष्ठ संख्या छिहत्तर। प्रश्न संख्या अस्सी, वे महान सामाजिक सुधारक थे। उन्होंने वायकॉम सत्याग्रह में भाग लिया था। उन्होंने समर्थन किया था कि कांग्रेस को सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व स्वीकार करना चाहिए। यूनेस्को द्वारा उन्हें एशिया के सुकरात की पदवी दी गई है। उपर्युक्त परिच्छेद द्वारा निम्नलिखित में से किस व्यक्तित्व का सर्वाधिक वर्णन किया गया है? Option A Periyar E V Ramaswamy, option B V V S Iyer, option C Sant Ramalinga, option D T K Madhavan. उत्तर है option A Periyar E V Ramaswamy. इक्यासीवां प्रश्न, डेरिवेटिव्स व्युत्पन्न के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, ये ऐसी प्रतिभूतियाँ हैं जिनकी कीमत एक या अधिक अंतर्निहित परिसंपत्तियों से व्युत्पन्न होती है। नंबर दो, इनका स्टॉक एक्सचेंज पर व्यापार नहीं किया जा सकता। नंबर तीन, इनका निवेश जोखिमों के विरुद्ध हेजिंग के लिए उपयोग किया जाता है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए केवल पहला, ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल पहला और तीसरा। बयासीवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा व्यापार संरक्षणवाद के विभिन्न रूपों को इंगित करता है? ऑप्शन एक आयात पर कर, ऑप्शन दो बौद्धिक संपदा कानून, ऑप्शन तीन वीजा शुल्क में वृद्धि। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा, ऑप्शन सी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। तिरासीवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक, कार्य सिद्धांत शिरोमणि का मिलान विद्वान ब्रह्मगुप्त से। नंबर दो, कार्य शुल्व सूत्र का मिलान विद्वान बौधायन से। नंबर तीन, कार्य गणित सार संग्रह का मिलान विद्वान महावीराचार्य से। उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा या कौन से सही सुमेलित है? ऑप्शन ए केवल पहला और दूसरा, ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा, ऑप्शन सी केवल पहला, ऑप्शन डी पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी केवल दूसरा और तीसरा।
चौरासीवां प्रश्न, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। नंबर एक, राष्ट्रीय उद्यान दचीगाम राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य सिक्किम से। नंबर दो, राष्ट्रीय उद्यान कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य मध्य प्रदेश से। नंबर तीन, राष्ट्रीय उद्यान फोंगपुई राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य असम से। उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा या कौन से सही सुमेलित है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दूसरा। यानी नंबर दो, राष्ट्रीय उद्यान कान्हा राष्ट्रीय उद्यान का मिलान राज्य मध्य प्रदेश से सही सुमेलित है। पिचासीवां प्रश्न, निम्नलिखित पर विचार कीजिए। नंबर एक, संघ लोक सेवा आयोग कार्यालय का प्रशासनिक व्यय। नंबर दो, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक कार्यालय का प्रशासनिक व्यय। नंबर तीन, सर्वोच्च न्यायालय का प्रशासनिक व्यय। इनमें से कौन सा या कौन से व्यय भारत की समेकित निधि से किया या किए जाता या जाते हैं? उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है या है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। छियासीवां प्रश्न, अर्थव्यवस्था के संदर्भ में मुद्रास्फीति कर पद निम्नलिखित में से क्या संदर्भित करता है? ऑप्शन ए, कम करों के कारण मुद्रास्फीति में वृद्धि। ऑप्शन बी, कर के रूप में भुगतान किए गए पारिश्रमिक का उच्च अनुपात। ऑप्शन सी, मुद्रास्फीति के कारण नकदी के मूल्य में कमी। ऑप्शन डी, मुद्रा पर अल्पकालिक सट्टेबाजी को दंडित करने के लिए कर। उत्तर है ऑप्शन सी, मुद्रास्फीति के कारण नकदी के मूल्य में कमी। सतासीवां प्रश्न, मानव रक्त के संदर्भ में आरएच फैक्टर क्या है? ऑप्शन ए, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीजन। ऑप्शन बी, रक्त का थक्का जमने के लिए उत्तरदायी एंजाइम। ऑप्शन सी, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीबॉडी। ऑप्शन डी, रक्त में ऑक्सीजन ले जाने के लिए उत्तरदायी प्रोटीन। उत्तर है ऑप्शन ए, लाल रक्त कोशिकाओं की सतह पर एंटीजन। अठासीवां प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में ब्रिटिश शासन की आर्थिक नीतियों का प्रभाव है? नंबर एक, भारतीय अर्थव्यवस्था का ग्रामीणीकरण। नंबर दो, भारतीय कृषि का व्यवसायीकरण। नंबर तीन, भारत में विदेशी व्यापारिक निवेश का आरंभ। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। नवासीवां प्रश्न, क्षेत्रीय व्यापक आर्थिक भागीदारी आरसीईपी समझौता ASEAN A S E A N plus छह एफटीए भागीदारों के बीच प्रस्तावित है। निम्नलिखित में से कौन से आरसीईपी सदस्य हैं? नंबर एक, म्यांमार। नंबर दो, भारत। नंबर तीन, रूस। नंबर चार, इंडोनेशिया। दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला और चौथा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा, तीसरा और चौथा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। ऑप्शन डी, केवल दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। प्रश्न संख्या नब्बे। बाल अधिकारों के संदर्भ में भारत में निम्नलिखित में से किस या किन अभिसमय या कन्वेंशन अभिसमयों का पक्षकार है? नंबर एक, अंतर्राष्ट्रीय बाल अपहरण के नागरिक पहलुओं पर हेग कन्वेंशन। नंबर दो, न्यूनतम आयु कन्वेंशन। नंबर तीन, बाल अधिकारों पर यूएन कन्वेंशन। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा। इक्यानवेवा प्रश्न। माइक्रोप्लास्टिक के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। नंबर एक, इनके स्रोतों में सौंदर्य, प्रसाधन, वस्त्र और औद्योगिक प्रक्रियाएँ सम्मिलित हैं। नंबर दो, ये समुद्री और जलीय पारिस्थितिकी तंत्रों में बने रह सकते हैं। नंबर तीन, ये ग्रेट पैसिफिक गार्बेज पैच के अधिकांश भाग का निर्माण करते हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही हैं? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल पहला और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। पृष्ठ संख्या सतहत्तर। बयानवेवा प्रश्न। क्रूज और बैलिस्टिक मिसाइलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, क्रूज मिसाइलें हवा से नहीं प्रक्षेपित की जा सकती, जबकि बैलिस्टिक मिसाइलें हवा से प्रक्षेपित की जा सकती हैं। नंबर दो, बैलिस्टिक मिसाइल का प्रक्षेप पथ उसकी उड़ान के दौरान परिवर्तित किया जा सकता है, जबकि क्रूज मिसाइलों के प्रक्षेप पथ में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। तिरानबेवा प्रश्न, प्राकृतिक तटबंध और विसर्पी रोधिका पॉइंट बार निम्नलिखित में से क्या है? ऑप्शन ए, बहते पानी की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन बी, बहते पानी की अपरदनकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन सी, हिम नदियों की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ। ऑप्शन डी, हिम नदियों की अपरदनकारी भू आकृतियाँ। उत्तर है ऑप्शन ए, बहते पानी की निक्षेपणकारी भू आकृतियाँ।
चौरानबेवा प्रश्न, संघ लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, राष्ट्रपति के पास क्षेत्राधिकार में विस्तार करने की शक्ति है। नंबर दो, नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में पदों का आरक्षण करते समय सरकार को संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श करना पड़ता है। नंबर तीन, संघ लोक सेवा आयोग का परामर्श स्वीकार न करने के सभी प्रकरण केंद्रीय कैबिनेट की नियुक्ति समिति द्वारा अवश्य अनुमोदित किए जाने चाहिए। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला और दूसरा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल तीसरा। ऑप्शन डी, पहला, दूसरा और तीसरा। उत्तर है ऑप्शन सी, केवल तीसरा। पचानवेवा प्रश्न, एक व्यक्ति प्रशिक्षण पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए अपनी नौकरी छोड़ देता है। हालाँकि प्रशिक्षण पूरा करने के बाद उसे अपेक्षित मजदूरी पर अपना वरीय काम नहीं मिलता। उपर्युक्त परिच्छेद में निम्नलिखित में से किस प्रकार की बेरोजगारी का वर्णन मिलता है? ऑप्शन ए, प्रच्छन्न बेरोजगारी। ऑप्शन बी, घर्षणात्मक बेरोजगारी। ऑप्शन सी, संरचनात्मक बेरोजगारी। ऑप्शन डी, चक्रीय बेरोजगारी। उत्तर है ऑप्शन बी, घर्षणात्मक बेरोजगारी। छियानवेवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन एज इफ़ेक्ट को सर्वश्रेष्ठ ढंग से परिभाषित करता है? ऑप्शन ए, ये दो पर्यावासों की सीमा पर आबादी या सामुदायिक में संरचना होने वाले परिवर्तनों को संदर्भित करता है। ऑप्शन बी, ये उच्चतम पोषण स्तर में सर्वोच्च भक्षक प्रजातियों पर पड़ने वाले जलवायु परिवर्तन के प्रभाव को संदर्भित करता है। ऑप्शन सी, ये पृथ्वी के ध्रुवीय क्षेत्रों के किनारों पर प्रजातियों की विविधता में कमी को संदर्भित करता है। ऑप्शन डी, ये खाद्य जाल में असंतुलन के कारण होने वाली विशेष प्रजाति की लगभग विलुप्ति को संदर्भित करता है। उत्तर है ऑप्शन ए, ये दो पर्यावासों की सीमा पर आबादी या सामुदायिक में संरचना होने वाले परिवर्तनों को संदर्भित करता है। सत्तानवेवा प्रश्न, भारत में निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी समुद्र में तेल रिसाव के बाद क्लीन अप करने के लिए केंद्रीय समन्वय प्राधिकरण है? ऑप्शन ए, राष्ट्रीय तटरक्षक बल। ऑप्शन बी, पोत परिवहन मंत्रालय। ऑप्शन सी, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। ऑप्शन डी, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय। उत्तर है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय तटरक्षक बल। अठानवेवा प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से अफ्रीकी देश अटलांटिक महासागर के तट पर हैं? नंबर एक, नामीबिया। नंबर दो, कांगो। नंबर तीन, नाइजर। नंबर चार, नाइजीरिया। दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर चुनिए। ऑप्शन ए, केवल पहला, तीसरा और चौथा। ऑप्शन बी, केवल दूसरा और तीसरा। ऑप्शन सी, केवल पहला, दूसरा और तीसरा। ऑप्शन डी, केवल पहला, दूसरा और चौथा।
उत्तर है ऑप्शन डी, केवल पहला, दूसरा और चौथा। निन्यानवेवा प्रश्न, ये गहरा भूरे रंग का कम ऊंचाई वाला मेघ होता है। ये हिम या जल के रूप में निरंतर वर्षा कराता है। ये धरातल से 3000 मीटर तक की ऊंचाई पर पाया जाता है। ऑप्शन ए, पक्षाभ स्तरीय मेघ, सीरोस्ट्रेटस क्लाउड। ऑप्शन बी, स्तरीय कपासी मेघ, स्ट्रेटोक्यूमुलस क्लाउड। ऑप्शन सी, पक्षाभ कपासी मेघ, सिरोक्यूमुलस क्लाउड। ऑप्शन डी, वर्षा स्तरीय मेघ, निम्बोस्ट्रेटस क्लाउड। उत्तर है ऑप्शन डी, वर्षा स्तरीय मेघ, निम्बोस्ट्रेटस क्लाउड। प्रश्न संख्या सौ, भारत के महान्यायवादी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। नंबर एक, संसद के पास महान्यायवादी पद के लिए कार्यकाल और पारिश्रमिक नियत करने की शक्ति है। नंबर दो, सरकार का पूर्णकालिक अधिवक्ता होने के नाते उसके लिए निजी वकालत निषिद्ध है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही है? ऑप्शन ए, केवल पहला। ऑप्शन बी, केवल दूसरा। ऑप्शन सी, पहला और दूसरा दोनों। ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। उत्तर है ऑप्शन डी, न तो पहला न ही दूसरा। पृष्ठ संख्या अठहत्तर।